अब हम आजाते हैं अपने सिलिवस के अगले हिस्से पर अगले टॉपिक पर और उस टॉपिक का नाम है आपके सिलिवस में सामाजिक नियंतरण एवं सामाजिक परिवर्तन तो ये दो अलग-लग भाग हैं दो अलग-लग टॉपिक्स हैं एक है सामाजिक नियंतरण और दूसर देखने के लिए या पढ़ने के लिए वो उसका नाम है सामाजिक नियंतरण के साधन एवं अभिकरण तो आपके सलिवस में डारेक्ट यही दिया गया है तो इसके पहले हम यह जाने की सामाजिक नियंतरण के साधन एवं अभिकरण क्या-क्या है उसके पहले हम यह जान लेत कि समाजिक नियंतरन होता क्या है तो समाजिक नियंतरन सब्द सही बता चल रहा होगा सोशल कंट्रोल एक ऐसा सब्द है जिसके माद्यम से ऐसा प्रतीत होता है कि समाज पर नियंतरन करने की कोशिस की जाती होगी तो इस पर अलग-अलग विचार हो सकते हैं लोगों के अलग- से देखें कि समाजिक नियंतरण की क्या परिभासा है तो उसकी अपनी एक विशिष्ट परिभासा या अर्थ है जो वो कहता है अपने सब्दों में तो जब हम समासास के दिर्शिकों से देखते हैं कि क्या है समाजिक नियंतरण तो वहाँ पर समासास यह कहता हुआ दिखाई देता है कि समासास के अंसार संपूर्ण समाज में एकता बनाए रखने के लिए एवं व्योस्था बनाए रखने के लिए लोगों के विवहार को नेमित या रेगुलेट करना ही सामाजिक नियंतरन कहलाता है तो यह आपको दिखाई देता है कि समासास क्या कहता है कि समपूर्ण समाज में जो लोग हैं उनके बीच एकता और इन लोगों की बीच एक व्योस्था बनाए रखने के लिए यह जरूरी है कि समाज के अंदर मौजूद लोगों को नेमित किया जाए यानि कि उनके विवहार को नेमित किया जाए उनके द्वार किया जाए आचार और विवहार को रेगलिट किया जाए लोग कैसा विवहार कर रहे हैं उस पर किसी ने किसी तरह का प्रतिबंद लगाया जाए या रोग लिए लगाई जाए यही है नेमित करना लोगों को यह बताया जाए कि कि किस तर दायक विवहार कर रहे हैं तो उनको इस प्रकार के विवहारों को करने से रोकना तो यही है समाजिक नियंतरण जिसके माध्यम से समाज में एकता और व्यास्था बनाई रखने की कोशिस की जाती है तो यहां पर बहुत जरूरी है कि लोगों के विवहार को नियंतरित किया ज संस्थान होते हैं समाज में और वो संस्थान जो होते हैं वो आपचारिक भी हो सकते हैं और अनपचारिक भी हो सकते हैं तो यही पूरी प्रकिया क्या कहलाती है समाजिक नियंतरण और इसी के अंदर हम को जो सिलिवस में जो देखना है उसका नाम है समाजिक नियंतरण के अनकुल बनाने की कोशिस करते हैं या लोगों के विवार को समाज के अनकुल बनाने की कोशिस करते हैं ताकि समाज प्रगती कर सके तो उसी चीजों को या उनी चीजों को देखना है कि वो कौन-कौन से तर्तो या साधन है तो आए एक एक करके देखते हैं कि वो कौन-कौन से साधन और अभिकरण है अब हम ये देखने से पहले कि समाजिक नियंतरण के कौन-कौन से साधन और अभिकरण होते हैं पहले ये समझ लें कि अभिकरण और साधन का अर्थ क्या है अभिकरण से तातपर यहां पर ये निकल कर आता है कि वे संस्थान जो लोगों के वेवहारों को नियंतृत करने का प्रयास करते हैं तो ध्यान रखेगा कि अभिकरण या एजन्सीस क्या हैं ऐसे संगठन जिनके माध्यम से लोगों के विवहारों को समाज के अंदर नियंतृत या नीमित करने का प्रयास किया जाता है और ये संगठन या संस्थाएं या एजेंसीस या अभिकरण जो हैं वो अपचारिक और अनपचारिक दोनों प्रकार की हो सकती हैं अर्थाथ घर परिवार ये भी संगठन या एजेंसीस हैं इसके लावा कानून या राज्य ये जो हैं इनके माध्यम से भी, मतलब कानून के माध्यम से भी लोगों के विवार को नेमित किया जाता है तो विभिन प्रकार के जो संगठन दिखाई देते हैं समाज के अंदर जिनके माध्यम से लोगों के विवारों को नेमित किया जाता है उन्हें हम कहते हैं एजेंसीस या अभिकरन और इन एजेंसीस के माध्यम से या इन अभिकरनों के माध्यम से जिस तरह से लोगों के विभारों को नियमित क्या जाता है उसे कहते हैं साधन, मतलब इनके द्वारा बनाए गए नियम, ध्यान में रखेंगे कि अभिकरनों के द् पर दबाव डाला जाता है कि वे लोग क्या करें अपने आप पर अपने विवहारों पर नियंतर रखें अपने विवहारों को समाज के अनकूल बनाएं उनके विवहार ऐसे होने चाहिए जिसकी वज़े से या जिनके चलते समाज की प्रगती हो समाज को उनके विवहारों से लाब हो तो ये है साधन मतलब साधन का अर्थ समझने की प्रयास करेंगे आप लोग कि साधन क्या है नियम है तो संस्था या संगटन को हम कह रहे हैं अभिकरण और इन संस्थाओं और अभिकरणों के माद्यम से बनाएगे नियमों को हम क्या कह रहे हैं साधन तो इनी के बार परिवार एक ऐसा अभिकरण है जिसे अनौपचारिक अभिकरणों के तहर सामिल किया जाता है और यह अनौपचारिक अभिकरणों के तहर सबसे महत्पूर्ण अभिकरण है किसी विक्ती के व्योहारों पर नियंत्रण रखने के लिए आप सभी को पता है कि परिवार जो है वो बहुत ही महत्पूर्ण इस्थान रखता है प्रतेक विक्ति के जीवन में और कोई भी विक्ति कभी भी ऐसी कुशिस नहीं करता कि परिवार उसका साथ ना दे या परिवार उसके साथ या परिवार उससे नाराज हो जाए तो यह ध् सबसे पहले मनुष्य के व्यवहारों को नियंद्रित करने की कोशिस की जाती है और इन नियंद्रणों के माद्यम से व्यक्ति को या बच्चे को या किसी इंसान को समाज के अनकूल जीवन जीने के योगे बनाया जाता है अगर किसी परिवार का कोई बच्चा ऐसे कोई कारे कर रहा है या ऐसे विवार कर रहा है जो समाज के हित में न हो तो ये परिवार ही है जो उसके विवारों को सुधारने की कुसिस करता है विविन साधनों के माध्यम से साधन क्या हो सकते हैं या क्या होते हैं परिवार के पा है, यह सबसे पहली प्रात्मिक एकाई के रूमें दिखाई देता है समाज में जो एक व्यक्ति के व्यवहार को नियन्तृत करता है, और उसके व्यवहारों को समाज के अन्कुल बनाने की कोशिस करता है, तो ध्यान में रिखेंगे कि सबसे महतपूर्ण इकाई काउं सी दिखाई दे रही है और अनवचारिक इकाई जो है कि अनवचारिक इकाई में वो है परिवार ध्यान में रखना है आप लोगं को कि परिवार सबसे महतपूर्ण प्रात्मिक इकाई है किसी व्यक्ति के विवहार को नियंतरित करने में इसके बाद हम आ जाते हैं अगले अभीकरण या अगले संस्थान के उपर, एजेंसे के उपर क्यों कौन सी हैं जो व्यक्ति के विवर को नियंतरित करती हैं समाजिक नियंतरण के साधनों में अगला साधन है जनरीतियां या फोक वेस तो इनके बारे में हमने पहले भी जान लिया कि क्या होती है वो तो एक बार यहाँ फिर से देख लेते हैं कि यह क्या है और किस परकार से समाजिक नियंतर का कारे करती है जनरितियां समाज में प्रसलित ऐसे मानता हैं या नियम हैं जिनको समाज में रहने वाले प्रतेक वेक् इसको ऐसा भी समझ सकते हैं कि ये जो जनरीतियां होती हैं ये समाज में समाण रुप से प्रस्लित होती हैं और एक वेक्ति जो समाज के अंदर जन्म लेता है वो जन्म लेने के बाद ही इन जनरीतियों का स्वतह ही पालन करने लगता है तो जनरीतियां वही हैं जो हम जीवन में समाने रुप से करते आ रहे हैं कि लोगों का सम्मान करना, लोगों का अदर करना, घर आए महमान को उचित सम्मान देना अपने बड़ों साथ उचित तरीके से विवहार करना, अपने छोटों को उसने देना किसी भी प्रिकार का गलत वेभार ना करना घर और समाज के अंदर रते हुए तो ये जनरीतियां हैं और इसके तहट इनका पालन करना अनिवार होता है और ये कोई विक्ति इन जनरीतियों का जो सम्मान नहीं करता है या इन जनरीतियों का उलंगन करता है तो सामाजिक प्राउधान ही दिखाई देते हैं और उसामाजी प्राउधान है कि उस विक्ति की नंदा की जाती है सामाजी गृप से या उसका मजाक या उपहास उड़ाया जाता है या फिर उसको रोका टोका जाता है तो जनरीतियां भी एक तरह से ऐसे माध्यम दिखाई देते हैं जो कि समाज में लोगों के विवहारों को नियंतरित करते हैं लोग अगर जैसे आप कुछ ऐसे विवहार करते हैं जो समाज के लिए उचितनी है तो लोग आपको रोकते हैं उन गलत विवहारों को करने से या फिर अगर आप तब भी नहीं मानते हैं उनके विवार उनकी बातों को तो लोग आपका मजाक उडाते हैं या हसी उडाते हैं या आपके पर व्यंग करते हैं तो ये देखा होगा आपने कि समाने जीवर में ऐसा कई बार होता है कि कोई वेक्ति एगर समाजिक मानिताओं और प्रथाओं का उलंगन करता है या उन्हें मानने से इंकार करता है तो लोग उनको किसी न किसी तरीके से समझाने की कोशिश करते हैं या उसको रोगने की कोशिश करते हैं कि आप ये मानो इन नियमों को मानो जो समाज के लिए समाजिक नेंतर का अगला साधन है लोकाचार या मूर्स इनके बारे में भी हमने पहले चर्चा कर ली है एक बार फिर से समझ लेते हैं थोड़ा सा कि हमने ये पहले पढ़ा था समझा था कि जब जनरीतियां ही एक लंबे समय तक समाज में बनी रती हैं और समाज जब ये प्राप्त आदर्सों को ही लोकाचार कहा जाता है और यदि कोई विक्ति इन लोकाचारों को मानने से मना करता है या इन लोकाचारों का उलंगन करता है जो कि समाज में एक तरसे माननता प्राप्त हैं तो कई बार उसे दंडित भी किया जाता है और ये दंड अलग अलग त दंडित करता है तो लोकाचार भी एक तरीका दिखाई देता है समाज का या समाज के अलग-अलग वर्गों का अपने अपने समाज के अंदर रहने वाले लोकों को नियंतरित करने का या फिर उन्हें अपने समाज के नियमों में बांधने का तो एक रास्ता या एक तरीका समा स्माज क्न गर दोर्य कoqu नियंदर्ण 2019ada in kadar land of drug, rand valued आजिए जो मेंNever normal कोais мужчं नहीं सदाद आपि की जा तो इसके और प्रचार होगाया नहीं पर दोर्य कि सब्सक्क्राइब किया एक सब्सक्राइब क में कोई कमी हैं अगर गर्चार एक अपडारण भी देखे लेते हैं हैं जिनके माद्यम से प्रचार किये जाते हैं और लोगों की जीवन परिवर्तन लाने या फिर उनके जीवन में नियंत्रण इसापित करने की कोशिस की जाती है तो वो साधन हैं टेलिविजन रेडियो चैनल इसके अलावा पत्र पत्र काया हैं समाचार पत्र इत्याद ये अलग लग साधन हैं प्रचार के जिनके माद्यम से अनेक सामाजिक बुराईयों को नियंत्रित करने की कोशिश की जाती है अब वो कौन-कौन सी समाजिक बुराईयां है जिनको इन माद्यमों का प्रयोक करते विए नियंतरित किया गया है या नियंतरित करने की कोशिस की गई है तो बहुत सारे उदारण है उनमें से कुछ उदारण देख लेते हैं जैसे कि बाल विवाह की कुप्रथा इस प्रचार के माद्यम से दूर करने की कोशिस की रही है और आगे भी ये एक बहुत बड़ियां साधन या माध्यम या अभिकरण दिखाए दिता है कौनसा प्रचार का समाजिक समस्याओं को नियंतरित करने के लिए इसके बाद हम आजाते हैं अगले माध्यम या अभिकरण के उपर समाजिक नियंतर्ण के समाजिक नियंतर्ण के अभिकरणों में अगला अभिकरण है जन्मत या पब्लिक ओपिनियन जन्मत का अर्थ होता है जन्ता से लिया गया मत अर्थात जन्ता की राय यहां पर इसका अर्थ यह है कि अगर किसी भी मुद्दे पर या किसी भी समाजिक समस्या पर जनता की राय कुछ विसेश फ्रकार की है तो जनता उस राय के माद्यम से समाज में दूसरे विसेश फ्रकार की सोच रखने वाले लोगों पर नियंतरन इस्थापित कर सकती है इसको और सरल सब्दों में समझने की कोशिश करते हैं तो वहां पर दिखाई देगा कि अगर समाज में सराब को लेकर के या नसे को लेकर के अगर उधारन के तौर पर हम देखें नसा या सराब तो अगर समाज में अधिकांस लोगों की सराब या नसे की प्रती राय ये है कि ये उचित नहीं है ये खराब है या समाज के लिए एक समस्या है तो इस तरीके से भी समाज के इस रवये से भी समाज जो है अपने समाज के ऐसे लोगों पर जो की इस बुरी आदत से प्रभाव है समाज ये करता है की वो ऐसी मानताइं बनावन लेता है ऐसे जन्मत त्यार कर लेता है और उसको त्यार करने की कोशिश keepers ने करता है जन्मतों को की लोग बुरी आधतों को कानने से चोड़ें और सबसे बढ़ी अधारण मैंने सराब का दिया कि समाज में प्राया है एक तरह का जन्मत रह चलता है या प्रशलित है कि सराब या नसा समाज के लिए अच्छा नहीं है और जो विक्ति इन आदतों से ग्रसित है वो समाज के लिए उचितने है या समाज उसे सम्मान नहीं देता तो जनमत ये है समाज में किस नसा या सराब का ख़ोरी ये समाज के लिए उचित नहीं है और व्यक्ति को इनसे दूर रहना चाहिए तो दूर रहना चाहिए मतलब कि नियंतर निस्थाप्ट करने की कोशिस है ये और इसी वज़े से ही बहुत सारे लोग अगर उनकी इच्छा भी होगी अगर उचाते भी होगे कि उन्हें सराब पीना है या नसा करना है तो वो नहीं कर पाते क्योंकि समाज उन पर नियंतरण स्थापित करता है जनमत के माध्यम से तो ये भी एक तरीका है जनमत का भी एक पिरण है दंड एवं पुरुषकार ये भी कुछ तरीके हैं समाजिक नियंतरण को सापित करने के जैसा कि आपको सभी को पता है कि जब भी समाज में ऐसे कोई विक्ति होते हैं जो समाजिक नियमों का उलंगन करते हैं या समाज में प्रसलित मानिताओं को मानने से मना करते हैं तो समाज उन्हें दंड दे करके नियंद्रित करने की कोशिश करता है और ये बहुत ही समाने प्रक्रिया है वहीं अगर कोई व्यक्ति समाज में प्रस्लित नियमों और मानिताओं का समान करता है और उनके अनरूप ही अपने जीवन का यापन करता है या जीवन का पालन कर तो समाज उसको पुरस्कृत भी करता है तो बहुत समाने से प्रक्रिया है कि यदि कोई वक्ति समाजिक नीमों को नहीं मानेगा तो उसे समाज दंड देता है और यदि कोई वक्ति समाजिक नीमों को मानता है तो समाज उसे पुरस्कृत भी करता है इनाम भी देता है तो कहीं कहीं, लोगों के अंदरे डर होता है कि एगर उगलत करेंगे, तो समाज उन्हें दंड देगा, और ये डर ही क्या है? उनको नियंदेद करने का एक तरीका, पुरुसकार भी वही है कि एगर लोगों के अंदरे भावना होती औरिक समाज के लिए सही करेंगे, अंकुल कारि करेंगे तो लोग उनको पुरुस्कृत करेंगे, यानि कि ये पुरुष्कारपानिक भौनक भी क्या है नियंतरन का एक तरीका, तो ध्यान में रिखना है इसको आपको, इसके बाद आ जाते हैं अगले अभिकरण पर, समाजिक नियंतरण के अभिकरणों में अगला जो एक अभिकरण हमारे सामने दिखाई दे रहा है उसका नाम है हास एवंवेंग आप सबी को पता है कि हास एवंवेंग एक बहुत ही महत्पूर्ण तत्व है समाज में लोगों के हाव भाव या फिर उनके विवहारों को नियंतरित करने के लिए लोग अगर समाज में किसी भी तरह का गलत विवहार करते हैं तो प्राया ऐसा देखने को मिलता है कि समाज के अन्य लोगों के द्वारा उनकी हंसी उड़ा जाती है या फिर उनके द्वार के जा रहे है अजीबो गुरिव विवहार पर विंग कसे जाते हैं समाजिक नियंतर्ण का इसके बाद आ जाते हैं अगले अभिकरण पर समाजिक नियंतर्ण के अभिकरणों में अगला भी करण है नेता या लीडर यहां पर नेता या लीडर का मतलब किसी राजनितिक नेता या लीडर भर से नहीं है यहां पर नेता या लीडर कोई भी हो सकता कोई भी ऐसा नेतितु करता जो अपने विशेश किसी छेतर को नेतितु प्रदान कर रहा हो जैसे कि धार्मिक नेतितु करता या धार्मिक नेता समाजिक नेतितु करता या समाजिक नेता राजनितिक नेता इत्यादी और यह जो नेतितु करता वेक्ति होता है यह एक ऐसा आक पर नेता जो है वो बहुत मत्पूर्ण अभिकरन हो जाता है और वो प्राय है ऐसी कोशिज करता है कि लोगों को उचित दिशा दिखाए उचित दिखाने का मतलब यही है कि लोगों को नियंतरित करें अगर लोगों के विवहार अनियंतरित हैं लोगों की सोच अनियंतरित है लोगों की जो विचारधारा है वो अनियंतरित है उनको नियंतरित करना उनको एक ऐसी दिशा की ओ ले जाना जो किसी भी छेतर के लिए उचित हो अगर राजनीतिक नेतर दिखाने को और नितिक दिखाता है लोगों को अगर धार्मिक नेतर दिखाने को शिच करता है सामाजिक नियंतरण के अभिकरण के रोप में इसके बाद हम आजाते हैं अगले अभिकरण के उपर सामाजिक नियंतरण के अभिकरणों में अगला भिकरण है कानून की भूमिका अर्थात कानून किस प्रकार से सामाजिक नियंतरण करता है या समाज में लोगों के वेवहरों को नियंतरित करता है उसके बारे में हम नहाँ पर देखेंगी जैसा कि आप सभी को पता है कि कानून आज की दौर में बहुत ही महत्पुन गुमिका अदा कर रहा है लोगों के वेवहरों को नियंतरित करने में तो किसी भी प्रकार का जो समाज में आप एक कारे सैली देखते हैं, समाज में जीवन के विभिन छेतर देखते हैं, तो इन सभी छेतरों में कानून की बहुत मतपुड़ों का है, चाहे वो राजनितिक छेतर हो, चाहे वो आर्थिक छेतर हो, चाहे पारिवारी को, साहे के कानूनी नियंदण का सामना करते हैं अगर हम इस दोरान किसी भी प्रकार का इन में से किसी भी प्रकार की गलती करेंगे तो कानून हमारे उपर लागू होता है कानून हमें सही दिशा दिखाने कोशिश करता है अगर हम अपने राजनितिक जीवन में कोई गलत कारे करेंगे अगर हम अपने परिवार में कुछ गलत कारे करते हैं या परिवार के साथ दस्यों के साथ हम कुछ गलत कारे करते हैं तो कानून वहां भी हमें नियंतरित करने कोसिश करता है हमें सजा सुना करके वहीं व्यक्तिकत जीवन में भी अगर हम कुछ गलत करते हैं तो कानून वहां भी लागू होता है या हम समाजिक जीवन में किसी तरह का गलत कारे करते हैं तो कानून वहां भी हमारे उपर लागू होता है कानून वहाँ पर हमें सजा सुनाता है दंड देने की कोशिश करता है तो यह जो सारी जगह उपर आप देख रहे हैं कि कानून हमको सजा सुना रहा है हमें दंड दे रहा है यानि कि कानून हमें नेंतरित करने की कोशिश कर रहा है हमारे वेवारों को नियंतरित करने की कुछिस कर रहा है ताकि हमारे वेवार समाज के उचित मानिताओं के अनुरूप हो जाए तो यहाँ पर कानून एक बहुत ही महत्पूर्ण तक तो है समाज में लोगों के वेवारों को नियंतरित करने है तो इसको आपको ध्यान में रखना है इसके बाद आ जाते हैं अगले अभिकरण पर सामाजिक नियंत्रण के अभिकरणों में अगला अभिकरण है राज जी की भूमिका अर्थात राज या सरकार किस प्रकार से समाज में के अंदर लोगों के विवहार को नियंद्रित करती है उसके बारे में हम यहां पर देखने जा रहे हैं तो सरकार या राज्य के पास ऐसे बहुत सारे संसाधन या साधन होते हैं या तरीके होते हैं जिनके माद्धियम से वो लोगों के वेवार को नियंद्रित करती है या कर सकती है इन तरीकों में या इन माद्धियमों में हम कुछ माद्धियमों के बारे में यहाँ पर देखेंगे जैसे कि सरकार उसके पास मौलिक अधिकारों के संरक्षन का अधिकार ह होता है और इन मौलिक अधिकारों के संरक्ष्ण के माद्यम से वो समाज के अंदर ऐसे लोगों को जो की दबे और कुछले हैं या फिर ऐसे लोग जिन्हें उन्हें के अधिकारों से वंचित रखा गया है आज तक उनके अधिकारों को उन्हें प्रदान कराती है वहीं पर वर्तमान दोर में भी मौलिक अधिकारों के माध्यम से अगर किसी वेक्ति के जीवन जीने के अधिकार या पिर अन्य प्रकार के मौलिक अधिकारों का उलंगन होता है या कोई दूसरा वेक्ती किसी एक वेक्ती के मौली कदिकारों को समाप्त करने की कोशिज करता है या उनको हनन करने की कोशिज करता है तो सरकार मौली कदिकारों के माद्यम से उस वेक्ती को सनरक्षन पुदान करती है तो ध्यान मेरेंगे कि ऐसे बहुत सारे तरीके हैं लिए नियंतरत करने के लिए कानून बनाती है और इन कानूनों या विधियों में बहुत सारे उदारना के पास हैं जैसे हिंदू विवाय अधनियम या फिर कन्या सिसुवद हत्या को रोकने के लिए अधनियम ऐसे बहुत सारे अधनियम और कानून बना करके सरकार परिवारो के अंदर सही व्योस्था बनाने कोशिज़ करती है और परिवार को भी गलत दिसामे जाने से रोकती है तो यह परिवार के उपर नियन्तर्ण करने का तरीक तरीके है इसके लावा सरकार या राज्ये के दोरह ही आर्थिक नियन्तर्ण भी किया जाता है जनता के जनता के उपर आर्थिक निंतन भी साबित कह जाता है जैसे कि अगर जनता का कहीं पर पैसा जमा है तो सरकार उस जमा हुए पैसे की सुरक्षा करती है या फिर किसी माध्यम से किसी विक्ती ने पैसा निकाला है तो सरकार उसको भी संक्षन प्रदान करती है इसका मतलब यहां पर यह है कि जैसे किसी विक्ती ने बैंक में पैसा जैसे किसी विक्ती ने बैंक से पैसा निकाला है और वो बैंक का पैसा नहीं दे रहा है तो सरकार उस विक्ती को बैंक का पैसा देने के लिए बात करती है क्योंकि जो बैंक है उसमें स्प्राय है या सामानत है आम जंता के द्वारा जमा की गई धंडासी होती है तो अगर वो विक्ति जो इसने बैंक से लोन लिया है और वो बैंक का पैसा नहीं दे रहा है तो आम जंता का पैसा डूब सकता है इस परिस्टिती में सरकार के पास वो साधन और छंता होती है कि ऐसे विक्ति को जिसने लोन लेकर नहीं चुकाया है उससे उसको ले जबरदस्ती भी ले सकती है सरकार तो यह सरकार के पास साधन है इसके लावा भी ऐसे बहुत सारे और तोर तरीके हैं जिनके माद्यम से राज या सरकार लोगों के विवहार को नियंद्रित करती है जैसे कि सिक्षा के माद्यम से सरकार सिक्षा के माद्यम से लोगों को जागरूप करती है उनको गलत विवहार करने से रोकती है तो ध्यान मिखेंगे कि राज जी का भी एक बहुत ही महत्पूर्ण योगदान है किसके लिए समाजिक नियंतरण के लिए यहाँ पर आपको यह ध्यान मिखना है इसके बाद आ जाते हैं हम अगले अभिकरण पर और अगला अभिकरण है समाजिक नियंतरण के अभिकरणों में अगला अभिकरण है धर्म की भूमिका या धर्म किस प्रकार से समाज का नियंतरण करता है या समाज को नियंतरण करने की कोशिस करता है उसके बारे में हम यहां देखेंगे धर्म भी जैसा कि आप सभी को पता है कि धर्म जीवन का एक बहुत ही आवस्यकंग है या जीवन का एक बहुत ही मत्पूरंग है जीवन में यह बहुत गहराई तक इसका असर होता है तो धर्म के पास भी ये ताकत ये चमता होती है कि वो लोगों के जीवन को नियंतरित करे या उन्हें निर्देशित करे धर्म के पास भी समाजिक नियंतरित को बनाये रखने के लिए या समाज को नियंतरित करने के अनेक साधन पाये जाते हैं उन सादनों में से कुछ सादनों के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं सबसे पहला एक सादन दिखाई देता है कि धर्म लोगों को संसकारवान बनाता है लोगों को सही संसकार अपनाने के लिए प्रेरित करता है ऐसे संसकार जो समाज के लिए उपयोगी ना हो या अनुचित हो उनसे दोरी बनाए रखने के लिए लोगों को समझाता है अप्रेजित करता है इसके लावा धर्म लोगों को कर्तव निष्ट बनाने की कुसिस करता है इसका तात्वर ये है कि धर्म लोगों को जिखाता है कि वे अपने जीवन में करतावे करें और जीवन में जो भी उन्हें प्राप्त करना है करतावे के मार्ग पे चलते हुए वो प्राप्त कर सकते हैं यहाँ पर यह दिखाई दे रहा है कि धर्म लोगों को गलत रास्ता अपनाने से रोक रहा है इसका मतलब है कि एक तरह से वो लोगों को नियंतरित कर रहा है तो ऐसे और भी वह सारे रास्ते हैं और भी वह सारे तरीके हैं धर्म के पास जिसके माद्यम से वो लोगों को या लोगों के विवार को नियंतरित करता है ताकि लोगों का विवार समाज के अनकूल हो सके सामाजिक नियंतरित के अभिकरणों में अगला अभिकरण है सिक्षा की भूमिका या सिक्षा जैसा आपकी आप सभी को पता है कि सिक्षा मनुस्य के जीवन में बहुत ही महत्पूर्ण स्थान रखती है और सिक्षा मनुस्य को सब और सुसंस्रित बनाने का प्रयास करती है तो यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रहा है कि जो सिक्षा है वो मनुस को सब बना रही है तो सब कैसे बनाएगी सब बनाती है मनुस के अंदर बॉद्धी की विकास को जन्म दे करके तो सिक्षा का जो सबसे बड़ा युगदान है मनुस्य के जीवन में वो यही है कि सिक्षा मनुस्य को एक जागरुक इनसान में आती है, एक जागरिती प्रदान करती है उसको, उसके अंदर बुद्धी और कौसल का विकास करती है, उसे सही और गलत के बीच अंतर समझाती है कि क्या सही है और क्या गलत उसको ये सही और गलत के बीच का अंतर समझा कर उसको उसके अनुरूप कारे करने के लिए प्रेजित करती है सिक्षा ही एक ऐसी चीज है जो व्यक्ति को बताती है कि कौन सा विवहार करना उसके व्यक्तित के अनुरूप होगा समाज के लिए उपयोगी बनाया जा सकता है तो सिक्षा भी एक बहुत ही महत्पूर्ण और उपयोगी अभिकरण है समाज में लोगों के विवहारों को नियंतित करने का क्योंकि जब एक विक्ति सिक्षित होता है तो वो ये समझता है कि उसे दूसरों के साथ किस प्रकार का विवहार करना चाहिए और वो समानतह या प्रायह वैसा ही विवहार करता है जैसा वहवार वह स्वयम के लिए दूसरों से चाहता है तो सिक्षा इस नजरे से बहुत ही महत्पूर्ण साबित होती है तो इस वरकार ये हमने जो अभी तक देखे ये कुछ ऐसे अभिकरण है जिनके माध्यम से समाजिक नियंतरण इस्थापित किये जाते रहे हैं इसके लावा भी कुछ और माध्यम या अभिकरण हैं जिनकी जिनके या जिनका उपयोग करके समाज में नियंत्रण इस्थापित किया जा सकता है परन्त हम इन 11 अभिकरणों के बारे हमने यहाँ पर देखा है यह 11 जो अभिकरण है यह बहुत ही महाधपूर्ण अभिकरण है समाज को नित्रद करने के लिए इसलिए हमारी को सेशे रहेगी कि हम इन सभी को ध्यान में रखें इसके बाद हम आजाते हैं अपने अगले टॉपिक पर अगले हिस्से पर अब हम आजाते हैं अपने सिलेबस के अगले हिस्से पर और वो अगला हिस्सा है समाजिक परिवर्तन की प्रक्रियाएं एवं कारक सबसे पहले समझ लेते हैं कि समाजिक परिवर्टन है क्या और वो कितने प्रिकार के होते हैं तो समाजिक परिवर्टन समाज के अंदर होने वाले परिवर्टनों को कहा जाता है जो समय के साथ लगातार होते रहते हैं अब समानते जो समाज में परिवर्तन होते हैं हम उनके बारे में इस परश तोर पर विभेद नहीं कर पाते हैं हमें लगता है कि परिवर्तन जो भी परिवर्तन हो रहे हैं समाज में वो लगबग एक जैसे ही है परन्तु समानते ऐसा नहीं है अगर हम उस पर ध्यान से देखे तो परिवर्तनों के भी अलग-लग प्रकार होते हैं तो ये धियान में रखेगा कि अधिकांस विद्वानों को ऐसा लगता है यहां तकि समाज सास्त्र के भी विद्वानों को ऐसा लगता है कि समाज में हो रहा प्रतेक परिवर्तन एक ही प्रकार का है परंतो ऐसा सत्य नहीं है, ये वास्तिक्ता नहीं है, समाज में हो रहे परिवर्दनों को भी उनके होने की प्रकार के आधार पर अलग-लग तरीके से देखा और समझा जाता है और उने अलग-लग नाम दिये जाते हैं तो सम्मानत है समाज में हो रहे हैं परिवर्तनों को चार प्रकार से देखा जा सकता है या समाज में हो रहे हैं परिवर्तनों को चार अलग-अलग रूपों में बाटा जाता है उनमें पहला एक दिखाई दे रहे हैं आपको उद्विकास या evolution परिवर्तन का एक प्रकार है य या progress, तीसरा एक प्रकार है परिवर्तन का विकास या development और चोथा है क्रांती या revolution तो यह जो चार आपके सामने यहाँ पर उदाहरण दिखाई दे रहे हैं यह सभी एक तरह के तरीके हैं, प्रोसेस हैं समाज में होने वाले परिवर्तनों के तो हम इनी के बारे में यहाँ पर evolution क्या है समासास के अंतरगत, तो सबसे पहले उसका समाने अर्थ देख लेते हैं कि है क्या उद्विकास, तो उद्विकास एक ऐसे पर किया है जिसमें कोई एक सीधी साधी वस्तू अपने अंदर क्रमिक परिवर्तनों के माद्यम से एक जटिल शुरूप या जटिल रूप धारण कर लेती है, यहीं पर हम उद्विकास को एक सोतर के माद्यम से भी देख सकते हैं कि उद्विकास क्या है, तो उद्विकास है निरंतर परिवर्तन प्लस निश्चित दिशा में परिवर्तन प्लस गुनात्मक अंतर प्लस धाचेवा कार में भिनता, मतलब किसी हो रहे परिवर्तन और वो परिवर्तन कैसा होना चाहिए तो एक निश्चित दिशा में होना चाहिए परिवर्तन दिखाई देता है उदाहरण के तौर पर देखना चाहें आप तो देख सकते हैं जैसे एक पेड़ होता है तो प्रारम में वो बीज होता है और बीज से फिर देरे पौधा और पौधे से व्रिक्ष का निमान होता है तो बीज में निरंतर परिवर्तन हो रहा है और वो बीज स देरे से वरिक्ष पौधा बनता है एक निश्ची दिसा में ओपर की और बढ़ता है लगतार बढ़ता जाता है और बढ़ते बढ़ते वरिक्ष का रुद्धारण कर लेता है तो इस बीज में जो बीज हमने लिया था उसमें एक गुणात्मक अंतर या गुणात्मक परिवर् तो साथी साथ समय के साथ उस बीज से पौधा बनने और पौधा इसे वरिक्ष बनने के दोरान उस बीज के धाचे वकार में भी धिन्ता या परिवर्तन होता रहा तो यह यहां पर दिखाई दे रहा है कि उद्विकास एक ऐसी प्रक्या है जिसमें परिवर्तन तो होता है पर बाद हम देख लेते हैं उद्विकास की विशेष्टाओं को देखने से पहले हम कुछ ऐसे विद्वानों या चिंदकों के बारे में भी देख लेते हैं पढ़ लेते हैं जिन्हों समासास करें तहट उद्विकास के बारे में अपनी अपनी परिभासाइं या वीचार प्रश्टुत किये हैं को सबसे पहले विचारक जो दिखाई दे रहा है वो हमारे सामने हैं ही नहीं होती वरन परिवर्तन की एक दिसा भी होती है तो ऐसे परिवर्तन से हमारा तात पर उद्विकास से होता है वहीं आगबर्न एवं निमकॉफ ने भी उद्विकास को एक निश्चित दिसा में होने वाला परिवर्तन माना है तो ये कुछ ऐसे विचारक हैं जो उद्विकास को ले करके अपनी विचार या अपने अपने विचार प्रस्तुत करते हुए दिखाई देते हैं अब हम आ जाते हैं उद्विकास की विशेष्टाओं पर उद्विकास की जो सबसे पहली विशेष्टा हमा वो सरल होगा साधहरन होगा परणु धीरे धीरे उसमें क्रमिक प्रिवर्दनों के माध्यम से उसका स्वरूप जटिल होता जाता है जैसा कि अभी हमने थोड़े देर पहले एक बीज से वरिक्ष बनने की बारे में जाना या फिर एक बच्चे का विकास होता है अब विकास न अंगों का विकास हो जाता है तो यह पूरी प्रक्या क्या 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 लती है आपकी उद्विकास द्यान में रखेंगे कि प्रारम में एक सरल सरचना थी और सरल सरचना धिरे धरिक किसमें बदल गई जटल सरचना में तो इस प्रूरी प्रक्या को जिसके तहत एक वस्तू ज एक निरंतर एवं धीमी गती से परिवर्तन की एक प्रक्रिया है तो इसमें ये बहुत ही मत्पूर्ण पॉइंट ये कहता है उद्विकास के बारे में कि ये प्रक्रिया बहुत ही धीमी गती से होती है और लगातार होती जाती है जैसे कि हमने वरिक्ष के बारे में या पर मानों सरीर के निवान के बारे में अभी थोड़े दिर पहले समझा तो वहाँ पर भी आपको दिखाई देता है कि वो जो भी प्रक्रिया थी वो बहुत ही धीरे-धीरे हो रही थी और लगातार होती जा रही थी तो ये भी एक विसेश्टा है कि उद्विकास धीमी गती से होता है और लगातार होता ही रहता है इसके बाद देख लेते हैं अगली विसेश्टा को उद्विकास की अगली विसेश्टा जो हमारे सामने है वो है कि उद्विकास एक सारभावमिक प्रक्रिया है सारभावमिक का मतलब है यूनिवर्सल अर्थात कि उद्विकास की जो प्रक्रिया है वो हमेशा होती रहती है उसके लिए किसी समय या इस्थान की समस्या खड़ी होती वो किसी भी समय में आप देखेंगे तो उद्विकास की प्रक्या चलती ही रहती है समय का कोई भी कालखन उठाके देखिए तो उद्विकास निरंतर जाजी रहता है और आप किसी भी भागोलिक भुखंड में दिखे तो वहाँ पर भी आपको किसी ने किसी रूप में या किसी प्रकार का उद्विकास होता हुआ दिखाई देगा तो उद्विकास की प्रक्या समय और इस्थान से बादित नहीं है ये हमेशा ही और हर समय और हर इस्थान पर होती रहती है तो इसलिए इसक है कि उद्विकास एक निश्चित दिसा में होने वाला परिवर्तन है अर्थात जब भी आप उद्विकास की प्रक्रिया के पर नजर दोड़ाएंगे उसको ध्यान से दिखेंगे तो उसमें आपको जरूर दिखाई देगा कि उसकी एक अपनी निश्चित दिसा है पर अंतु वो परिवर्तन किसी भी दिसा में हो सकता है ये कहता है उद्विकास इसके बाद हम आजाते हैं अगली विसेष्टा पर अगली विसेष्टा है उद्विकास की कि उद्विकास के दौरान वस्तू अथ्वा समाज में गुणापक परिवर्तन होता है ना कि संख्यात्मक तो वस्तू या समाज के गुणों में परिवर्तन लाती है गुणों में कुछ नई विशेष्टाइं जोड़ती है तो इसको आपको ध्यान मेरकना है कि गुण परिवर्तन करने वाली प्रक्रिया है उद्विकास ना कि संख्या में परिवर्तन करने वाली इसके बाद हम देख ले इन परिवर्तनों के दोरान हम यह नहीं देखते कि वो जो परिवर्तन हो रहे हैं वो अच्छे हैं या बुरे हम बस इतना देखते हैं कि वस्तू या समाज में परिवर्तन हो रहा है तो उद्विकास के वल यह बताता है कि वस्तू या समाज में परिवर्तन हो रहा है और उसक कि अच्छाई या बुराई की तुलना उसमें नहीं होती है तो ये ध्यान में रखना है आपको कि यह एक मुल रहित प्रक्रिया है उद्विकास इसके बाद हम उद्विकास की अगली विसेश्टा को देख लेते हैं उद्विकास की अगली विसेश्टा जो दिखाई दे रही तो वो एक क्रमबद तरीके से आएगा और एक निशित तरीके से आएगा यानि कि चरणबद तरीके से आएगा ऐसा कभी नहीं हो सकता कि किसी वस्तु या समाज में कोई परिवर्दन हो रहा है तो उसके कई चरण है तो पहले चरण के बाद सिधा अंतिम चरण आ जाए तो ध पर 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 आप समझेंगे कि एक बच्चा अगर जन्म लिया है तो उसको इन सभी क्रमों और इन सभी चरणों से होकर के गुजनना होगा तब ही वो अपने अंतिम चरण यानी की विर्धावस्ता के चरण में पहुँचेगा। तो ये उद्विकास ही है जो बताता है कि ये एक क्रमबध और चरणबध प्रक्रिया है। तो इसके बाद हम आजाते हैं अपने अगली विसेश्ता पर, आठी विसेश्ता पर। हाथ कि जब कोई एक उधारन के तोर पर हम समझें कि जब कोई एक बच्चा अपने क्रमिक विकास के सभी चरणों को पार कर जाता है या एक एक करके सभी चरणों को पार करता जाता है तो कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि अपने वो आगे के चरणों के बाद पिछले चरणों में वापिस आजाए मतलब कि एक बच्चा देरे जब बड़ा हो रहा है अब बड़ा हो करके माली जब वो युवा हो जाता है तो ये कभी भी संभो नहीं है कि वो युवाक से फिर से बाले काल के अस्था में आ जाए तो बहुत ही साधान सा अर्थ है इसका कि चरण बंद्र तरी विकास का करम समझा है आपको कि बच्चा है किसोर हुआ किसोर से युवा युवा से प्रावड प्रावड से वृद्ध तो कभी भी असानी हो सकता कि कोई विक्ति प्रावड़ा वस्ता से पुनह अपने बाले आवस्ता या किसोरा वस्ता में पहुंच जाए तो उसके पु बना है तो कभी ये संभव ही नहीं है कि वरिक्ष दुबारा अपने उसी रूप में आ जाए यानि कि वीज बन जाए या एक नया पौधा बन जाए तो उद्विकास के बारे में अगली आखरी और अंति में से सही है कि इसके चरणों की पुनरावित्ती नहीं हो सकती यानि कि कि वही चरण दुबारा नहीं दोराए जा सकते तो इस प्रकार हमने देखे कुछ विशेशताएं किसकी उद्विकास की तो सामाजिक प्रक्रियाओं में जो हमारे पास जो पहला हेडिंग था उद्विकास उसके बारे में यही इदनी ही बाते हैं इनही इनही बातों को हमारा अगला हेडिंग है प्रगती या प्रोग्रेस तो हम इसको समझ लेते हैं कि क्या है प्रगती या क्या है प्रोग्रेस तो प्रगती का अर्थ यह होता है कि जब कोई वेक्ती समाज के अंदर रहते हुए अपनी निर्धारित लक्षों की प्राप्ती के लिए लगातार प्रयासरत रहता है और उन लक्षों को वो प्राप्ट कर लेता है तो इस घटना को हम क्या करते हैं प्रगती जैसा मैंने कहा कि कोई व्यक्ति है और वो अपने लक्षों को प्राप्ट करने का प्रयास करता है और अंदता है वो अपने लक्षों को प्राप्ट कर लेता है तो लक्ष निर्धारित करता है और बाद में वो उन लक्ष निर्धारित करना और मेहनत करते हुए तो लक्ष निर्धारित करना और मेहनत करते हुए अपने लक्ष तक पहुँच जाना में एक परिवर्तन की प्रक्रिया दिखाई देती है और ये परिवर्तन ही क्या करता है प्र प्रगति और ये एक सकरात्मक तर तो होता है और इसको प्राप्त करने के बाद एक वेक्ति जो होता है वो समाज में एक सकरात्मक युगदान देता है और साथी साथ वो समाज के कल्यान में भी अपनी भून का निभाता हुआ दिखाई देता है क्योंकि उसने सकरात्मक तरीक प्रगति एक सकरात्मक तक तो है और ये लोगों को हमेशा आगे बढ़ने की और प्रेद करती है तो उसका उदारण भी देख सकते हैं जैसे माली जो कोई इस्टुडेंट है और वो अपने जीवन में सफल होना चाता है सिविल सेवक एक्जाम में तो टारम में वो एक केवल स्टुडेंट है और वो सिविल सर्विसेस में सलेक्ट नहीं है तो उसने तै किया कि मुझे सिविल सेवक बनना है तो जब उसने सुरुवात किया और सुरुवात करने से लेकर के सफलता के पहुंचने तक उसने लगातार मेHNET की सरकारात्मक दिसा में आगे बढ़ता रहा अनत्रता है एक दिन वो सिविल सिवग बन जाता है तो सिविल सिवग बनने के बाद उसके जीवन में परिवर्तन हो जाता है पहलो एक समान वेक्ति था, समान स्टुडेंट था समाज का अब एक सिविल सिवक है तो जीवन में उसके परिवर्तन आ गया है और ये परिवर्तन जो है वो सकरात्मक भी है और इस परिवर्तन से समाज का कल्यान भी होता है या होगा तो ये जो परिवर्तन हुआ वो किस तरह का परिवर्तन है प्रगती है क्योंकि उस विक्ति के जीवन में बहुत सारा अंतरागया बहुत सुधार आ जाता है तो जो ये सुधार आया कि पहले वो कुछ नहीं था अब वो बहुत कुछ है तो ये सुधार भी एक तरह का परिवर्तन है और इस तरह के परिवर्तन को हम करते हैं प्रगती तो इसको आपको ध्यान में रखना है अब हम यहाँ पर विभिन समाजिक विज्ञानियों या समाजसास के विद्वानों के विचार देख लेते हैं कि वो प्रगती के समन्द में अपनी क्या विचार धारा है रखते हैं या प्रस्तुत करते हैं तो आई देखते हैं सबसे पहले विचारक हैं लेश्टर वार्ड लेश्टर वार्ड कहते हैं कि प्रगती वह है जो मानवीय सुख में वृद्धी करती है वहीं अगले विचारे दिखाई दे रहे हैं हॉर्नेट हार्ट वो कहते हैं कि सामाजिक प्रगती सामाजिक धाचे में वे परिवर्तन हैं जो की मानविकी ये कारियों को मुक्त करें प्रेरणा और सुविधा प्रदान करें तथा उसे संगठित करें वहीं आगबॉर्न एवं निमकॉफ कहते हैं कि प्रगती का अर्थ होता है अच्छाई के लिए परिवर्तन और इसलिए प्रगती में मूले निर्धारन होता है तो ये कुछ प्रवुक विचारक हैं जो प्रगती के बारे में अपनी विचार यहां पर प्रस्तुत करते वे दि प्रगती की जो विचेशता हैं उनमें सबसे पहली विचेशता हमारे सामने दिखाई दे रही है कि प्रगती वांचित दिशा में परिवर्तन है तो ध्यान में रखेंगे कि कि किसी भी प्रकार का परिवर्तन जो है वो प्रगती नहीं है या किसी भी दिशा में होने वाला वो प्रगती नहीं है प्रगती के लिए ये एक आवसिक तत्व है कि वो उसकी दिसा वांचित हो यानि कि एक्चिक हो वो उसी दिसा में परिवर्टन होना चाहिए जो एक व्यक्ती ने लक्ष निर्धारित क्या हो तो जब कोई व्यक्ती अपने जीवन के लिए कोई लक्ष न होना भी मौझूद हो अर्थात प्रगती वही है जिसमें समाजिक मुल्यों के अनरूप लक्षों को प्राप्त किया जाए ऐसे लक्ष जिने समाज ने मानिता प्रदान किये हों समाज जिनको उचित मानता हो लोग अगर उनको पाने का प्रयास कर रहे हैं तब ही हम और लोग अगली विशेष्टा प्रगती की अगली विशेष्टा है कि प्रगती तुलनात्मक होती है या तुलनात्मक है इसका मतलब यह है कि किसी एक समय या एक इस्थान के तुलना में किसी दूसरे समय या किसी दूसरे इस्थान में प्रगती की विचारधारा में परिवर्तन या अंतर दिखाई दे सकता है जैसे कि किसी एक समाज के लिए उसकी जनसंख्या में हो रही वृद्धी उसके लिए प्रगती हो सकती है परंतो यह जरूरी नहीं है कि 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 किसी अन्य समाज में उसकी जनसंख्या में हो रही वृद्धी को वो प्रगती के रुब में स्विकार करें तो यहां पर यह दिखाई दे रहा है कि प्रगती तुलनात्मक है और यह अलग-अलग समयों के लिए अलग-अलग हो सकती है या अलग-अलग भूखंडों के लिए अलग-अलग हो सकती है मतलब कि कोई एक भूखंड के लोग यह माने कि उनके यहां जनसंग्या में अगर वृद्धी हो रही है तो वो प्रगती है परन्तु जरूरी नहीं है कि कि अन्य भुखंड में रह रहे हैं लोग अपनी जनसंग्या में वृद्धी को प्रगती के तौर पर देखें तो तुलनात्मक चीज है यह ध्यान मरखेंग किसी विक्ति को अगर अपने जीवन प्रगती हासिल करनी होती है या प्रगती करनी होती है तो उसे कुछ न कुछ परिस्रम या मेहनत करना होता है और तभी वो जीवन में प्रगती कर सकता है और ये बात आप अच्छे से जानते हैं कि एगर मालिजे किसी छेतर का विकास करना क्या है या परिवर्तन करना है या प्रगती करना है मान लिजे किसी गाउं में प्रगती करनी है ये विचार रखना है या किसी गाउं को प्रगती प्राप्त करनी है तो प्रगती प्राप्त करेगा कैसे अर्था तो कहीं न कहीं पिछड़ा होगा तो पिछड़ा होगा तो पह तो यह जो हो रहा है यह परिवर्तन हो रहा है और यह परिवर्तन करने पड़ रहे हैं अपने अपनी हो रहे हैं इनसान करता है समाज के लोग करते हैं तो यहां पर दिखाई दे रहा है कि प्रगति स्वैम नहीं होती प्रगति के लिए लोगों को कारे करना पड़ता है मेहनत प्रग्रती की अगली विसेष्टा चोथी विसेष्टा है कि प्रग्रती का सम्मंद केवल मनुस्यों से है तो ये बात भी बिल्कुल सत्ते है कि प्रग्रती जो है मानो जीवन से ही सम्मंदित है पस्वों की जीवन प्रग्रती जैसा कोई तत्तो नहीं दिखाई देता क्योंक पर मानिताओं के अनु रूपी कारे करते हुए आगे बढ़ता है। तो जब वो इस तरह से अगे बढ़ता है और अपने लक्षों को प्राप्त कर लेता है तो ये दिखाइ देता है कि केवल और केवल एसा कारे मनुजस सही कर सकता है और कोई जीव इस्पृति पर ऐसा नहीं है कि जो सामाजिक मोल्यों के अनरोपिया सामाजिक मोल्यों को आदर्स बना करके जीवन में किसी तरह का लक्ष हासिल करता हो तो आप सभी ने देखा हुआ कि ऐसा समाज में कोई अन्य जीव नहीं है जो आदर सात्मक तरीके से जीवन का एकलेक्शन इधारित करे और उसको पाने का प्रयास करे तो ऐसा केवल कौन कर सकता है? मनुष से कर सकता है और केवल मनुष से ही करता है तो ये पॉइंट वही कहना चाहता है कि प्रगती का सम्मंद केवल किसे है? मनुष से सही है इसके बाद हम दख लेते हैं प्रगती की अगली विसेश्था प्रगती की अगली और पांच विसेश्था है कि प्रगती में लाव अधिक हुआ हानी कम होती है और आप सभी को पता है कि प्रिकती जो है वो एक तरह से लाव परदान करने वाली प्रक्रिया या परिवर्तन है मैंने आपको कई बार एक्जामबल ने बताया कि जासे किसी वेक्ती नेक जीवन में कोई लक्ष निर्धारित किया और वेक्ति उस लक्ष को प्राप्ट कर लेता है, समाजिक आदर्सों और मुल्यों के तहत, तो वह वक्ति जीवन में खुस होता है या सुखी हो जाता है। तो जब किसी वेक्ति के जीवन में सुख आ जाता है, यानि कि अपने लेक्षियों को प्राप्त करते हुए जब उसने अपने जीवन में सुख ला लिया तो निशित तोर पर सुख का मतलब ही है कि क्या होगा उसको लाव हुआ और हानी कम तो सामानते है अगर प्रगती जो है एक ऐसा सकरात्मक सब्द है जिसमें जीवन में लाव की भावना जुड़ी होती है अर्थात अगर ऐसा कहा जाए कि कि किसी वेक्ती की जीवन में प्रगती हुई है तो वो एक सकरात्मक तत्व है इसका मतलब है कि उसके जीवन में उसको लाव प्राप्त हुआ है प्रगती से हानी के लिए प्रगती सब्द का समानतय प्रयोग नहीं होता है तो ध्यान में रखेंगे कि लाब है प्रगती का प्रक्रिया है वो लाब देने वाली प्रक्रिया है ना कि हानी देने वाली इसके बाद हम देख लेते हैं प्रगती की अगली विसेष्टा क्या है वो प्रगती की जो धारणा होती है वो परवर्तनसील होती है इसका मतलब यह है कि प्रगती जो है वो अलग-अलग कालखंडों के लोगों के लिए प्रगती जो है अलग-अलग कालखंडों के लोगों के लिए अलग-अलग महत्रगती है यहाँ पर इसको इस तरह से समझे कि जैस जैसे कि आज के लोगे हैं वरतमान काल लोगें तो सभी अलग-अलग आलग आखण्डों के लोगों के जीवन में प्राइटी का अर्ट है वह अलग-अलग करता था परिवर्तन प्राप्त करता था तो उसको कहा जाता था कि हाँ इसने प्रगती प्राप्त की हैं परन्तु आज के समाज में जो हम जिस समाज में आज जी रहें तो यहां के समाज के अधिकांस लोग भौतिक तरक्की या भौतिक जीवन में सुख सुख सुधा में होने इंकाल में आध्यात्मिक तरक्की को ही लोग प्रगती मानते थे जबकि वर्तमान भौतिक समाज में लोग भौतिक सुख सुधाओं में होने वाली तरक्की को ही प्रगती मानते हैं यही यह point कहरा है कि प्रगती की धारणा परिवर्तन सील है समय के आधार पर तो यह इसकी एक विसेश्था हो जाती है अब हम आ जाते हैं इसकी अगली विसेश्था पर प्रगती की जो अगली विसेश्था हमारे सामने है वो है कि प्रगती की धारणा मुल्य आधारित है यहा तो और अगर हम सब बातों को समझें तो समाज ने जिन उचाईयों को या जिन लक्षों को उचित ठहराया हो और उचित ठहराया हो या सही ठहराया हो और एक विक्ति उन लक्षों को प्राप्त करने की कोशिस करता हो जिन ही समाज ने उचित या सही ठहराया हो तब ही हम कहते हैं कि प्रगती को कोई प्राप्त कर रहा है यानि कि यहां पर ये बात साबित हो रही है कि प्रगती मुल्य आधारित है तो ध्यान में रखेंगे प्रगती का अरत कहने कल के आ रहा है कि समाज ने जिन चीजों को सही माना हो और एक विक्ति उन्हीं प्राप्त करने की कोशित करें जिने समाज ने सही माना हो तब ही हम कहेंगे कि उसने प्रगती हासिल की है यानि कि समाज उन्हीं चीजों को सही मानता है जो समाज के लिए सही होते हैं उचित होते हैं तो समाजिक धारणा के अनरूप या समाजिक मुल्यों के अनरूप होनी चाहिए प्रगती और होती भी है। जिसे समाज उचित मानता हो, ऐसे लक्ष जिसे समाज सही मानता हो, ऐसे लक्ष जिने समाज समाज के कल्यान के लिए उचित मानता हो, अगर कोई वक्ती इन्हें पाने का प्रयास करता है, तब ही हम कहते हैं कि उसके जिवने प्रगती भी है। विकास क्या है उसको समझ लेते हैं समाजिक द्रिश्टिकोंड से तो जब किसी समाज में रहने वाले लोगों की जीवन में लगातार निरंतर एक दिसा में विद्धी होती है या तरक्की होती जाती है तो उसको हम क्या करते हैं विकास अर्थात जब कोई विक्ती जो की समाज में रह रहा है, वो एक तै दिसा में आगे बढ़ता जाता है और ये जो दिसा होती है, वो निर्धारित होती है और वो निर्धारित जो दिसा है, वो हमिशा उपर की ओर जाती है मतलब विकास जो है, वो एक निर्धारित दिसा अर्थाथ उपर की ओर होने वाला परिवर्तन है अब ये जो विगास की प्रक्रिया है इसमें एक बात आपको अवस ध्यान अने चाहिए कि इसमें व्यक्ति के जीवन में आने वाली अच्छाईयों और बुराईयों दोनों को ही लिया जाता है इसमें ये नहीं देखा जाता है कि केवल अच्छाई को सामिल करना है या बुराई को सामिल करना है इसमें एक व्यक्ति के जीवन में गटने वाली प्रते गटना सामिल होती है तो एक व्यक्ति जो समाज का सदस है उसके जीवन में अगटने वाली हर घटना चाहे वो अच्छी घटना हो या बुरी घटना हो उसको उसके जीवन में एक विकास के तौर पर देखा जाता है और ये विकास हमेशा उपर की ओर यानि आगे की ओर बढ़ता हुआ दिखाई देता है तो विकास के बारे में आपके सिलेबस में इतनी ही बाते हैं अब हम देख लेते हैं विकास और उद्विकास में क्या अंतर है तो आपके लिए exam में ज्यादा माहत्पोंड ये है कि विकास और उद्विकास या फिर विकास और प्रगती इन में क्या अंतर दिखाई देता है तो इन इंतरों को द्यान डिकेंगे इन से आपके लिए exam में ट्रेस्टर बन सकते हैं अब हम देख लेते हैं कि सामाजिक विकास और सामाजिक उद्विकास में क्या अंतर है तो सबसे पहला अंतर है हमारा अगला हीडिंग है क्रांती या रिवॉल्यूशन क्रांती का है उसको देख और समझ लेते हैं तो क्रांती का एक समान अर्थ यह है कि किसी समाज में अचानक घटने वाली कोई घटना कोई ऐसी घटना जो समाज में एक बहुत ही निरनायक और समाज के लिए परिवर्तन कारी घटना के रूमे हो उसे हम क्रांती कहते हैं मतलब यहाँ पर इसफर्ष्ट है कि क्रांती अचानक होती है किसी भी समाज में या किसी भी सब्विता में और वो जो घटना है क्रांती जो कि एक परिवर्तन का ही तरीका है वो कुछ इस प्रकार का होता है कि समाज में एक बहुत बड़ा आमोल चोल परिवर्तन होता है पुरी व्योस्था ही पलट जाती है कई बार इस परिवर्तन के तरीके से तो ध्यान में रखना है कि क्रांती क्या है तो अचानक घटने वाली ऐसी घटना जो किसी समाज में एक निरनायक परिवर्तन ला देती है तो ये आपने इतिहास में सुना होगा इस सब्द के बारे में बहुत बार बहुत थी चर्चा का विशाय रहा है ये सब्द हमेशा ही क्रांती भारती इतिहास में भी क्रांती का बहुत सारा उधारन मलता है जैसे 1867 की क्रांती या फिर 133 संग्राम की क्रांती तो ये सब्द सुना हुआ है आपका और इसमें आपको ये सब्द का मतलब यहां पर समझ में आ रहा होगा कि क्रांती से किसी भी समाज में एक निरनायक परिवर्तन होते रहे हैं और आगे भी जब भी किसी भी समाज में करांती होगी या किसी भी प्रकार की करांती होगी तो वो कोई नो कोई एक निर्नायक परिवर्तन लाकर के रहेगी समाज में तो ये किसी भी छेतर से सम्मंदित हो सकता है क्रांती सब्द चाहे आर्थिक क्रांती सम्मजलिजे राजनितिक क्रांती सामाजे क्रांती तो प्रतेक छेतर में जीवन के प्रतेक छेतर में क्रांती आती रही है और आती रहेंगी और जब भी किसी भी छेतर में क्रांती आती है तो कोई एक यूग परिवर्थनकारी घटना घटती है या समाज के लिए एक बहुत ही नेनाय घटना बन जाती है वो क्रांती तो ये एक परिभासा की तरह हमने समझा इस सब्द के अर्थ को अब हम देख लेते हैं कि जो समाजास के बहुत सारे विद्वान हैं वो क्रांती की अपने-पनी क्या परिभासाएं या विचारधराएं देते हैं समाजिक विचारकों में जो सबसे पहले विचारक हमारे सामने हैं वो हैं बोगाडस कहते हैं कि समाजिक क्रांती असद भावना तथा रक्त पात की कीमत पर सक्तिसाली विपलो पैदा करके अच्छे वा बुरे दोनों प्रकार के मुल्यों को उखाड फेकती है तथा विस्त्रित सामाजिक पुनरगठन की मांग करती है वहीं किमबाल यंग कहते हैं कि क्रांती एक ऐसा आकास्मिक सामाजिक परिवर्तन है जो साधारणते है वर्तमान राजनितिक व्यवस्ता को बल पूर्वक उलट देने से गटित होता है और जिसके फल सुरूप सामाजिक तथा कानूनी नियंतर्ण के नए सुरूपों की इस्थापना होती है इसके लावा क्रेन ब्रिंटन कहते हैं कि समाषास्त्री रूप से सामाजिक क्रांती का अर्थ वर्तमान सामाजिक संगटन के अंतरगत व्यक्तियों की मनुवर्तियों और सामाजिक मुल्यों में इस प्रकार का परिवर्तन हो जाना है कि वे उसको नए दृश्टिकोंड से प्रारंब कर दें वहीं सिगमेंड न्यूमें लिखते हैं कि क्रांती राजनेतिक संगटन सामाजिक सनचना आर्थिक संपत्ति पर नियंत्रन तथा सामाजिक व्योस्था की प्रमुख काल्पनिक अधारणा में होने वाले व्यापक तथा आमोल चुल परिवर्दन को कहते हैं इस प्रकार क्रांती विकास की निरंदर्ता को तोड़ देती हैं तो ये कुछ प्रमुख व्यक्ति या विचारक हैं जो क्रांती से संबंदित अपनी विचारदाराएं देते हैं समाज की रों समाजिक परिवर्दन का आकास्मिक रोप से गटित होने का एक धंग है और यह मैंने आपको पहले ही बताया कि क्रांती क्या है एक ऐसी घटना जो आकस्मिक रोप से होती है अचानक होती है और इसके माध्यम से समाजिक परिवर्दन होते रहे हैं इतिहास में कई बार तो जब भी किसी भी समाज में किसी भी परकार के क्रांती होगी तो आपको ये एक बहुत ही महत्पूर्ण समाजिक परिवर्तन दिखाई देगा उस समाज में जहां पर वो क्रांती हो रही है तो परिवर्तन ला देती है वो भी अचानक से किसी भी समाज में क्या क्रांती पहली विसेस्ता ये है क्रांती की अब हम देख लेते हैं इसकी अगली विसेस्ता क्या है क्रांती की अगली या दूसरी विसेश्टा है कि क्रांती नेत्रों तुम्हें परिवर्तन ला देती है आप इधियास उड़ा के देख लिए जब भी किसी देश या समाज में किसी भी प्रकार की क्रांती हुई है चाहे वो क्रांती आजादी को लेकर के ही क्यों न होई हो या आजादी प्राप्त करने के लिए ही क्यों न होई हो जब भी ऐसा हुआ है किसी भी देश या समाज में तो ये निशित तोर पर हुआ है कि क्रांती की सफलता के बाद उस देश या समाज में नेत्य तो करता भी बदल गए अर्थात नेत्य तो का परिवर्तन हो गया नेत्य तो का इस्थानांतरन हो जाता है उदारन के लिए अगर हम देखें तो भारती इतिहास में 1947 तक भारत में अंग्रेजों का सासन था और सतंतरता के आंदोलन के दोरान होई विविन करांटियों के चलते 1947 में भारत का जो नेत्य तो है वो भारतियों को सौप दिया गया ऐसा ही आपको कई और देशों और समाजों में अलग-अलग इतिहास के कालखंडों में दिखाई देता है कि जब भी क्रांति होती है तो परिवर्तन होता है और परिवर्तन ऐसा होता है कि नेतित में भी परिवर्तन हो जाता है तो क्रांथी की एक बहुत ही महत्पून विसेष्था ये है कि वो ना केवल परिवर्तन लाती है, बल्कि नेत्रत भी बदल के रख देती है समाज में नेत्रत्य तुकरता जो होते हैं अलग-लग समय के उनको भी बदल कर रख देती है जिस शेतर में भी क्रांती आएगी उस शेतर में ये तय है कि नेतर तो करता भी उस शेतर के बदल कर रख देती है ये क्रांती तो क्रांती की एक बहुत ही मत्मोर विशेष्टा यही दिखाई देती है अब हम देख लेते हैं अगली विशेष्टा क्रांती से जुड़े हुई क्रांती की अगली विशेष्टा है कि क्रांती का छेतर व्यापक होता है क्रांती का छेतर व्यापक होने का अर्थ है कि क्रांती जो है वो किसी एक निश्यत दायरे में नहीं होती या किसी एक निश्य छेत्र के अंतरगती करांती नहीं दिखाई देगी समाज में ऐसे प्रतेक विसे जहां पर किसी भी तरह की घटना की समभावना है वहां पर करांती हो सकती है जैसे कि आर्थिक छेत्र जहां पर किसी भी प्रकार की परिवर्तन की समभावना है आप समझेगा इसी बात को कि समाज का ऐसा कोई भी छेतर जहां पर किसी भी प्रिकार के परिवर्तन की सम्हावना है या जहां पर परिवर्तन हो सकता है वहां पर क्रांती के होने की सम्हावना हमेशा ही बनी रहती है जैसे कि राजनितिक छेत्र, आर्थिक छेत्र, समाजिक छेत्र, धार्मिक छेत्र तो ऐसा जो भी समाज का अंग है या समाज के अंदर जो भी इस तरह के तत्तों हैं उन सभी तत्तों में, उन सभी हिस्सों में किसी न किसी समय करांती होने की समहोना बनी रहती है अगर किसी समय विसेस में उस छेतर में किसी प्रकार की कमी पैदा हो जैसे माली जे समाज में कोई कुपरथा चल रही है या समाज ऐसा है जिसमें लोगों का सोशन हो रहा है तो यह तैय है कि ऐसा समाज जिसमें लोगों का लगातार कई पेडियों से कई वर्सों से सोचन हो रहा है तो कोई न कोई एक ऐसा दोर आएगा जब उस समाज में कोई नेत्रत करता सामने खड़ा हो जाएगा और वो नेत्रत करता समाज में करांती ला देगा उन मानिताओं के खिलाफ जो समाज में लोगों का सुशन कर रही है तो यहां पर व्यापक का आर्थ यही है कि क्रांती समाज के विभिन हिस्सों में या किसी भी छेतर में हो सकती है और वो छेतर आपको मैंने बताया सामाजिक राजनीतिक आर्थिक धार्मिक ऐसा कोई भी छेतर सामिल हो सकता ह है जिसमें क्रांती संभव है तो ये एक तीसरी विशेष्टा हो गई अब हम देख लेते हैं क्रांती की चौथी विशेष्टा क्रांती की अगली विशेष्टा है कि क्रांती की कारण समाज तथा उसके विभिन चेत्रों में आमूल चुल परिवर्तन आ जाता है इसका मतलब यह है कि जब भी किसी समाज में या समाज के किसी छेत्र विशेस में किसी भी तरह की क्रांती होती है तो उस क्रांती के चलते उस छेत्र में पूरी तरह से ही परिवर्तन आ जाता है चाहे अगर राजनितिक परिवर्तन हो चाहे आर्थिक परिवर्तन हो किसी भी छेतर में ध्यान में रखेंगे तो जब भी किसी समाज के किसी छेतर में करांती आती है तो वह करांती उस छेतर को पूरी तरगे से बदल कर रख देती है एक नया ही स्वरूप फ्रस्तुत कर देत पूरानी राजसाही व्यवस्था के जगए एक नई वामपन्थी व्यवस्था इस्थापित हो जाती है। पूरानी व्यवस्था की जगए एक नई व्यवस्था का जन्म हो जाता है। और इस नई व्यवस्था का जन्म ही कहलाता है आमूल चुल परिवर्तन होना। कि उसमें से क्या रिजल निकल कराएगा या किसके फेवर में रिजल निकल कराएगा। कुछ भी हो सकता है सम्हावनाओं के दौर खुले होते हैं क्रांती की सुरुआत होने पर। तो यहाँ पर यह पॉइंट यह कहाना जा रहा है कि यह एक अप्रत्यासित घटना होती है क्रांती और इसके बारे में पूरु में कुछ भी नहीं कहा जा सकता। इसके बाद हम देख लेते हैं छटवी विशेष्टा कि वो छटवी विशेष्टा क्या है क्रांती संबंदित। लोगों ने उस क्रांती को सुरू किया है और जिस विशेष्ट को लेकर के या जिस उद्देश को लेकर के उन्होंने क्रांती की सुरूत की है यदि वो उसको पाने में सफल हो जाते हैं तो फिर तो उनके लिए लाप्रद है परन्तु यदि वो अपने उद्देश्टों को पाने में अस्फल हो जाते हैं और उस क्रांती को यदि कुचल दिया जाता है या स्वाप्त कर दिया जाता है तो फिर ऐसी दसा में ऐसी क्रांती हानी प्रद भी हो सकती है हानी कारक भी हो सकती है लोगों के लिए तो ध्यान में रखेगा कि क्रांती जो है उसकी विसेश्था म कि क्रांती का उद्देश से वर्दमान व्योस्था परिवर्दन होता है ना की सुधार इसका मतलब यह है कि जब भी किसी देश या समाज में क्रांती होती है चायो किसी भी छेतर में हो तो उस क्रांती का एक ही उद्देश होता है वह व्योस्था जिसका वो विरोध कर रहे है उसको पूरी तरह से समाप्त करके एक नई व्योस्था की इस्थापना कुरांती का उद्देश वहां पर यह नहीं होता कि जो प्रशलित व्योस्था है उसमें किसी भी प्रकार का सुधार कर दिया जाए और फिर मान लिआ जाए कि कुरांती सफल हो गए तो इसे क्रांती नहीं का जाएगा, क्रांती तभी ही है जब उस व्यवस्था को पूरी तरह से समाप्त कर दिया जाए या करवा दिया जाए और उसकी जगह एक नई व्यवस्था को ला दिया जाए या अपना लिया जाए तभी हम कहेंगे कि क्रांती हुई है और यही क्रांत उसे इसता है कि क्रांती का जन्म कैसे होता है किनी न किनी सामाजिक असंतोसों की वज़े से क्रांती जन्म लेती है और ये सामाजिक का असंतोस कुछ भी हो सकते हैं या किसी भी छेतर में से संबंदित हो सकते हैं जैसे कि राजनीतिक छेतर आर्थिक छेतर धार्मेक छेतर साम बाहना जन्मन लेने लगती है और यह अवसंतोस की बाहना दिरेदरे इतनी बड़े जाती है कि एक दिन अचानक ही क्रांकी हो जाती है तो यदि यकसी देश या समाज में लोगों को किसी भी चेतर में उनके अधिकार नहीं दिये जाएंगे या किसी एक विसेश छेतर में उनके अधिकार छीने जाएंगे या उनके साथ अत्याचार किया जाएगा या उनके अधिकारों का दमन किया जाएगा तो एक समय जरूर ऐसा आता है कि लोग उठ खड़े होते हैं और उस अत्याचार का उस एक तरह से जो उनके साथ हिंसा हो रही है या उनके अधिकारों का जो उलंगन हो रहा है उनके खिलाप एकठा हो जाते हैं खड़े हो जाते हैं और अचानक से एक दिन वो उसके खिलाप हो जाते हैं और उस अत्याचार को सहने से मना करते हैं तो ये जो बोला जा रहा है कि सामाजिक असंतोस से क्रांती होती है तो ये यही चीज है कि अचानक से एक दिन लोग खड़े हो जाते हैं अपने अधिकारों को प्राप्त करने के लिए तो क्यों हो रहे हैं क्योंकि उनके अधिकार उन्हीं नहीं दी जा रहे हैं उनकी सुधाएं उन्हीं नहीं दी जा रही हैं यानि कि उनमें कहीं असंतोस है तो अगर लोगों के अंदर किसी भी प्रकार का सामाजी का संतोस है किसी भी छेतर में तो एक दिन ऐसा जुरूर आए कि उस शेतर में क्रांती होके रहेगी तो यह एक अगली विशेष्टा है जो आपको दिखाई देरी है इसके बाद हम आ जाते हैं नौवी विशेष्टा पर कि क्या है क्रांती की अगली विशेष्टा क्रांती की अगली यानि नौवी विशेष्टा है कि क्रांती सुतह नहीं ही होती यह बाद भी बिल्कुल सत्य है कि कोई भी करांती अपने अपनी हो जाती मतलब समाज कुछ भी अगर गलत हो रहा है तो यह नहीं कि अपने आप ही सुधर जाएगा या लोग एक आपस में बिना जागरुक हुए ही इकठा हो जाएंगे और रातो रात करांती को संपन गराद देंगे और समस्या के समाधान कर देंगे ऐसा बिल्कुल नहीं होता करांती को करने के लिए एक जागरुक जनता या समाज की आवसकता होती है जो किसी न किसी समस्या से लगातार परसान हो या उस समस्या को जेल रही हो और जब उस समाज को ऐसा लग रहा हो जो कि जागरुक समाज है ऐसा लग रहा हो कि अब बस बहुत हो गया ये समस्या अब नहीं हो रहनी चाहिए इसे समाप्त होना चाहिए तब फिर जाकर के वो लोग जो कि समाज के जागरूख लोग हैं, सचेत लोग हैं, वो लोग एकठा होते हैं, सक्री होते हैं, समाज के अन्य लोगों को भी सक्री करते हैं, उस समस्या से अउगत कराते हैं, और आपस में जब सब इन में एकता इस्थापिद हो जाती है, तो त प्रियान रखेगा कि क्रांती के लिए लोगों का जागरूख होना सचेत होना बहुत जुरूरी है ताकि वो क्रांती के लिए कारे कर सकें क्रांती की दिशा में कदम बढ़ा सकें जब वो क्रांती के लिए कुछ प्रयास करेंगे तभी क्रांती संभव है और तभी समाज में परिवर्तन भी संभो है तो यह पॉइंट यह करा है कि क्रांती सुत्य संभो नहीं है इसका बाद हमा जाते हैं अगली उसेश्टा पर क्रांती की अगली उसेश्टा है कि क्रांती एक सामोहिक क्रिया है ना की व्यक्तिगत यहां पर इस पॉइंट या इस बातकार्थ है कि समा समाज के किसी भी छेतर में या किसी भी हिस्से में जब भी कोई किरांती होगी तो यह अवस्स दिखाई देगा कि कोई उस करांती को कोई एक व्यक्ति नहीं करता है उस करांती को समाज के कई लोग मिलकर करते हैं क्योंकि समस्या जो होती है समाज के अंदर वो किसी एक व्यक् तो उस संपूर्ण समाज की समस्या को उस समाज का कोई एक विक्ति समापत नहीं कर सकता इसके लिए बहुत जरूरी है कि संपूर्ण समाज के लोग जागरूप बने और वो सब मिल करके कोशिस करें की समस्या का हमिसा के लिए समादान हों तो यहां पर यह बहुत ध्यान में पहले बात है कि अगर कभी भी इतिहास उठा के देख लिजे और वरतमान में भी भविस्म भी तो कभी भी आपको ये नहीं दिखाई देगा कि कोई भी क्रांती किसी एक विक्ति ने अपने दम पर ही सुरू की हो अपने दम पर ही इसको सफल बना लिया हो ये बहुत जरूरी ह कि हो सकता है कि सुरूआत करने के लिए कोई एक विक्ति लोगों को जागरोग करने का प्रयास करने में प्रयास करता हुआ दिखाई दे परन्तु धेरे दरे उसमें लोगों का जुड़ना बहुत जरूरी है जब कोई क्रांती होती है तो उसके पहले ये बहुत जरूरी है क उसके लिए एक जन समूह का निर्मान हो तो जब एक जन समूह बन जाता है और वो जन समूह सामोहिक रुप से प्रयास करता है किसी समस्या के समधान का तभी क्रांती सफल होती है और तभी समाज में किसी भी तरह का परिवर्तन संभा होता है एक विक्ती कभी भी करांती को सफल नहीं कर सकता है तो ये कुछ प्रमुक विशेषताएं हैं करांती से सम्मंदित जिन्हें आपको ध्यान में रखना है